टॉफो बैस्ट लैप्टाफ ओ वीडियो एटिंग के लिए तो यह अगर आप 4K ट्राइ करना जाते हो यह वीडियो में श्पेशली आपके लिए कर रहा हूं एंड अगर आपका वीडियो 50,000 है आपके लिए भी कर रहा हूं तो स्टार्ट करते हैं बात करते हैं सीधा नंब कर सकोगे प्लस वह अगर आपको आफिस वरक के लिए चाहिए स्टॉटन्ट हो पढ़ते हो अपके लिए ब्यास्टील होने वाली अगर आपने अफालाइन क्लास क्लास ही एन सोफड़ां करना है तो बात करते हैं सीधा number 4 की number 4 की बात करें number 4 पर यार मैंने रखा है MI Notebook Horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी build quality प्लस इसका design वो बहुत जादा इसको suit करता है plus MI brand है plus भी अगर आपका कोई काम ऐसा है online classes लगानी है आपके लिए plus मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपने वीडियो एटिंग करना है creator काम करना है, developer काम करना है plus भी अगर आप gaming वगारा भी करना जाते हो आप कर सकते हो because आपको graphic card की बात करूँ आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है anti-glare display, processor की बात को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती plus 512GB SSD देखने को मिल जाती graphic card की बात करूँ आपको NVIDIA MX350 2GB देखने को मिल जाता है operating system की बात को Windows 10 मिल जाती है battery की बात करूँ आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है price की बात करूँ आपको 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon की अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है अब उसके ओर जा सकते है अगर की requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है तो आप इसके ओर जा सकते है अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना, इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा, अब ये आगे बात करते हैं, number 3 की, number 3 की बात करूं, number 3 पर यार, मैंने रखा इसर इसपायर 5 को, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपका प्रेट 50,000 से कम है, तो ये laptop आपको 45,000 के budget में मिल जाता है, 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं, बहुत अगड़े specification हैं, मैं आपको बताते हैं, सीधी बात करते हैं, हम specification की, तो यह display की बातों को 40 इंच FHD प्लस दिस्प्ले मिल जाती है, जो की IPS पैनल डिस्प्ले प्रोसेसर की बातों को I5 10th generation के साथ मिलता, storage की बात करूं, आपको 8 GB RAM मिल जाते हैं, expandable आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD के benefit की अगर मैं बात करूं, तो बही SSD का benefit यह होता है, अगर आप ट आदा गंटा, 40 मिल ऐसे लगते हैं, लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप data ज्यादा ट्रांसफर करते हैं, ग्राफिक आड़ की बात करूं, आपको नवीड है, G4 MX 350 देखने को मिल जाते हैं, आप बैंटरी आपके भी, अगर मैं specification के according देखा जो, तो बहुत ज़्यादा सही है, आपको 45 तो के बजिट से लेके, 50,000 के बजिट तक ये laptop देखने को मिल जाते है, तो अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो पढ़ते हो, पढ़ाते हो, अगर programming करने है, coding करने है, कोई heavy software यूज करना है video editing करना जाते हो, या gaming करना जाते हो, आप इस पे कर सकते हो, आपको 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16GB तक, अगर आपने video editing करने है, तो भई, मैं आपको recommend करना जाता हो, आपने 16GB RAM के या minimum चल जाना, उसको upgrade कर लेना, आपके लिए ही benefit होने वाल को, दोनों को मैंने combine कर दिया, because दोनों ही laptop जो वो Acer की hour से ही आते है, इस budget range में Acer बहुत ज़्यादा सही कर रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ, दो laptops के बारे में मैं बात करूँ, Acer Aspire 7 की, and मैं बात करूँ, Acer Nitro 5 की, सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ, भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, अगर आपको gaming design नहीं चाहिए, तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है, बट अगर आपको gaming design चाहिए, अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता, आपको specification loaded चाहिए, का अगर आपने कोई heavy software यूज करना है, gaming करना है, वीडिय आपके लिए best होने बला, Acer Nitro 5, पहले मैं गलत बोली लगा था, आपके लिए best हो सकता है, Acer Nitro 5 आप जा सकते हो, Acer Nitro 5 के और वो बहुत जाता तगड़ा laptop है, तो अगर आपको gaming करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर आपको office work के लिए चाहिए, मैंने आपको भी बता दिया, अभी बात करते है, दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं, तो यह display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती, तो 16 refresh rate यार average display होती है, इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है, इस चीज को आप दियान म की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता हूँ, प्रेणी सेस्तर की बातों को Windows 10 मिल जाती है, प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिल जाती है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 7 hours का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, इसका प्राइस आपको 50,000 से ल storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है, अपर गरेट आप 32GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 5650 4GB मिल जाती है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 6 hours का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, आपको 57,000 के budget में इस स देखने को मिल जाएगा, तो यहर में स्पैसिफिकेशन में आपको दोनों ही laptop के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको laptop बता है, उनका प्राइस जो है, वो 50,000 से अपर चला जाता है, तो यहर अगर आप extra पी कर सकते हो, तो मैं आपको कहना चाता हूँ, आपके लिए best deal हो सकता है, इस price range में Acer बहुत तगड़ा है, अगर आपका budget 30,000 होता है, तो मैं आपको Lenovo laptop के और जाने को गया था, विकॉज उतने price range में Lenovo बहुत तगड़ा कर रहा है, लेकिन अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है, इस price range में Acer laptop बहुत जादा तगड़े है, तो यार, अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिया, जो कि आपके लिए perfect deal हो जकता है, अगर आप कोई भी heavy software यूज़ करना जाते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, office बर के लिए चाहिए, programming करना है, coding करना है, जागर आपने as a creator काम करना है, as a developer काम करना है, जा कोई भी loaded file पर काम करना, अब सभी के लिए, जो मैंने आपको laptop बता है, वो बहुत अगड़े होने वाले, तो यार, अभी मेरी वीडियो, यही पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करना, comment करना, share करना, दोस्तों को बेतना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना, उनको भी करना की चाहिए, गुगर दे सब्सक्राब, विडियो को लिए लाइक, एंड इस्नाग्राम प्रिक लिए फॉलो, लिंक अब गार आईर आपको डिस्क्रेप्शिन ब्रॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाहट कोलना, मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीड को साथ, थैंक यू